हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राजीव कुमार गुप्ता है दोस्तों, और आप देख रहे हैं Gardening Sekhoo. तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं जो है सत्ताईस तरह की ऐसी सब्जियाँ बताने वाला हूँ जो कि आप अपने गमलों में उनको आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अपने आप छत के ऊपर भी अगर आपने छोटे-छोटे गमले रखे हुए हैं या कोई बैग रखे हुए हैं तो उनमें भी आप ईज़िली से इन सब्जियों को ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो आपको मैं सब्जी बता रहा हूँ उसके अंदर है ये हमारी आलू। आलू को आप आसानी से किसी ग्रो बैग में भी यू इसमें आप लगा सकते हैं, और साथ ही साथ आप अगर पॉट में लगा रहे हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि पॉट जो है बारह इंची से कम ना हो। और मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूँगा कि आप पॉट में लगाने की बजाय अगर जो आटे की खाली थैलियाँ होती हैं उनमें अगर लगाएंगे तो आप अगर चार प्लांट भी लगाते हैं तो चार थैलियों में अगर आप लगा दें तो आपको सफिशेंट है वह, उससे आपको अच्छी जो है आलू मिल जाएंगे। अब बात करते हैं हम दूसरी, टमाटर को भी आप जो है नौ से बारह इंची के गमले में ईज़िली ग्रो कर सकते हैं। ये भी बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो आप इसको घर पे भी सीड के द्वारा किसी भी टमाटर के जो आप यूज़ कर रहे हैं उसके सीड ही आप उसमें डाल दीजिए पानी में घोल कर, तो कुछ दिन बाद देखेंगे आप वहाँ पर वो प्लांट आसानी से लग जाएंगे। तब आप उन प्लांटों को एक एक दो दो प्लांट जो है नौ से बारह इंची के गमले में लगा दीजिए। अगली बात करते हैं मटर की। जो मटर का प्लांट है ये भी हमारा आसानी से नौ से बारह इंची के गमले में ग्रो हो जाता है। इसको भी आप घर पे ही सीड के द्वारा मटर जो आप यूज़ कर रहे हैं उस मटर को आप अगर ज़मीन में, मिट्टी में लगा देते हैं सॉरी, तो वह भी आपको प्लांट बन जाएगा। और उस प्लांट को आप दो दो प्लांट जो है नौ नौ इंची के गमलों में लगा दीजिए और इसके भी आप पाँच से सात गमले लगाएंगे तो आपको ये भरपूर पैदावार देखने को मिल जाएगी। अगला प्लांट हमारा आता है बैंगन का। बैंगन में कई वैरायटियाँ आती हैं। आप बैंगन की किसी भी प्रकार की वैरायटी को आसानी से इस मौसम में ग्रो कर सकते हैं और इसके लिए भी आपको नौ से बारह इंची का पॉट ही लेना पड़ेगा, उससे कम का पॉट इसमें आपको पैदावार नहीं मिलेगी। तो आप अगर बारह इंची का पॉट लेंगे और एक पॉट में एक ही प्लांट आप लगाएं और इसकी समय समय पर गुडाई करते रहें और इसको जितने भी मैं प्लांट बता रहा हूँ आपको, अगर आप इन प्लांटों के अंदर गोबर खाद का यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छी पैदावार देखने को मिलेगी। तो इसीलिए आप समय समय पर गुडाई और गोबर की खाद का जो इस्तेमाल वह ज़रूर करें। अगला प्लांट आता है हमारा भिंडी का। भिंडी को भी आप इस मौसम में इस आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
जो कि बहुत ही आसानी से लग जाती है। इसको भी आप अगर सीड के द्वारा ग्रो करना चाहते हैं तो आपको पकी हुई भिंडी का जो सीड है वह लेना होगा और उसको आपको दो दिन छाया में सुखाने के बाद अगर आप उसको ग्रो करते हैं तो आपको उसका भी रिजल्ट देखने को अच्छा मिल जाएगा। और इसको भी आप नौ से बारह इंच के गमले में लगाएँ। और ये प्लांट जो हैं, जो आप एक एक प्लांट ही एक एक गमले में लगाएँ। अगली बारी आती है हमारी गोभी की। फूल गोभी का प्लांट जो है, अगर आप इसकी मैं कहूँगा पौध लेकर आ जाएँ तो वो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि सीड के द्वारा ग्रो करना ये हर किसी के बस की बात नहीं है, काफ़ी ट्रिपिकल है। तो इसीलिए जो गोभी की जितनी भी वैरायटी है, इसके अंदर आपको अगर आप गोभी को लगाना चाहते हैं तो इसकी पौध ले आएँ, जो कि बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाती है, दो से तीन रुपये, पाँच रुपये के करीब मिल जाएगी। तो इसको अगर आप लाएँगे तो इसको भी आप बारह इंची के पॉट में लगाएँगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एक पॉट में एक ही लगाएँ और सेम प्रोसेस जो है हमारा ये पत्ता गोभी के साथ भी रहेगा। पत्ता गोभी को भी आप अगर लगा रहे हैं तो इसको भी फूल गोभी की तरह आप बारह इंची के पॉट में लगाएँ और एक पॉट में एक ही लगाएँ। ब्रोकली ब्रोकली को लगाने के लिए आपको जो है इसकी भी पौध ले आएँ। ये भी दो तीन रुपए के आपको करीब पौधा मिल जाएगा। इस पौधे को भी आप अगर लगाना चाहते हैं तो ये नौ इंची के पॉट में भी आसानी से लग जाता है, क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा नहीं होता है और जल्दी रिजल्ट इसका मिल जाता है। तो इसीलिए इसको आप नौ इंची के पॉट में लगा सकते हैं, मगर इसको भी आप एक प्लांट को एक पॉट में ही लगाएँ। अगली बारी आती है हमारी अरबी की। अरबी को आप जो है अगर किसी ग्रो बैग में, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, आलू की तरह आटे की थैली में अगर लगाएँगे तो इसकी पैदावार भी आपको देखने में अच्छी मिल जाएगी। आप इसका जो है अरबी जो है ख़रीद कर ले आएँ मार्केट से, उसी को आप अरबी को छोटे पीसों को एक एक उसमें लगा दीजिए ग्रो बैग में, तो कुछ टाइम बाद आप उसको देखेंगे कि वो प्लांट में तब्दील हो जाएगा। और उसके अंदर आपने जो उसकी जितनी भी मीट, एक बात का आप ध्यान रखें, जितनी भी चीज़ें ज़मीन के अंदर आपकी मिट्टी के अंदर सॉरी लग रही हैं, उनके लिए मिट्टी जो आपकी हल्की भुरभुरी होनी चाहिए। अगर ज़्यादा सख्त मिट्टी होगी तो आपका जो ग्रो रेट है वह कम हो जाएगा। मतलब मतलब कहने का ये है कि साइज़ जो है छोटा मिलेगा आपको। अगर आप बड़ा साइज़ चाहते हैं आलू का भी और अरबी का भी, तो आप उसके लिए भुरभुरी मिट्टी रखें। मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको, जितनी भी चीज़ें आप मिट्टी के बीच में लगने वाली हैं उसके लिए मिट्टी हल्की रखें तो वो ज़्यादा बढ़िया रहे, आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। और इसके भी आप अरबी के अगर पाँच प्लांट लगाते हैं ग्रो बैग में, आटे की थैली में, तो आपको ये अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये भी बहुत ही आसानी से घर पे लग जाती है। अगला प्लांट आता है हमारा शिमला मिर्च का। शिमला मिर्च को भी आप नौ इंची से बारह इंची के पॉट में आसानी से लगा सकते हैं। और इसको लगाने के लिए भी आपको, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि आप जो घर पे इसको लेकर आते हैं, इसको काटिए और इसके सीड्स जो हैं जो आप दो दिन छाया में सुखा लीजिए। सूखने के बाद आपने इनको भी ग्रो करेंगे जैसे ही, तो आपको ये ग्रो हो जाएँगे और आपने इनका एक एक प्लांट जो है एक एक पॉट में लगा दीजिए। तो इसको आपको कम से कम पाँच प्लांट लगाएँ तो आपको ये देखने में इसका रिज़ल्ट है जो अच्छा मिलेगा। अब बारी आती है हमारी पत्ते वाली सब्जियों की, जिसमें सबसे पहले हमारा धनिया आता है जो कि हर सब्ज़ी में डलता है। इसको लगाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। आपके किचन में जो साबुत धनिया है, जो हम मसालों में यूज़ करते हैं, आप उसी को किसी चीज़ के द्वारा थैली में डालकर ऊपर से बेलन वगैरह से थोड़ा सा दबा दीजिए, जिससे कि वो टूट जाए सीड। सीड्स टूटने के बाद आप उसको किसी पॉट के ऊपर उसको स्प्रिंकल कर दीजिए, यानी कि छिड़क दीजिए और हल्का सा पानी डाल दीजिए। कुछ दिन बाद उसमें से भी आपको ये प्लांट्स आपके जो है निकल आएँगे। तो इसको भी ग्रो करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसको भी आप किसी भी प्रकार के कंटेनर में लगा सकते हैं। इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आप फैलाव वाला अगर लेंगे, जैसे कि एक आम की पेटी वगैरह होती है, तो उसमें ज़्यादा बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगली बारी आती है हमारी पुदीने की। पुदीने को भी आप जो है कटिंग के द्वारा आसानी से लगा सकते हैं। आप एक बार मार्केट से गुच्छी ले आएँ इसकी और उसी की जो ब्रांचेज़ हैं उसकी कटिंग कर कर आप अपने पॉट में आसानी से लगा सकते हैं इसको। ये भी आपका जो रिज़ल्ट है देखने में काफ़ी अच्छा मिलेगा इसका भी। अगली बारी आती है हमारी पालक की। पालक को भी आप आसानी से जो है इस मौसम में ग्रो कर सकते हैं। इसके लिए भी जो है जितनी भी पत्ते वाली सब्ज़ी हैं, इनके लिए अगर आप फैलावट वाला अगर कोई बर्तन लें, जैसे बड़ा टब होता है वैसा लें, या कोई बड़ी परात है आपके पास, भले ही उसकी जो गहराई है वह कम हो, मगर उसका जो फैलावट है वो ज़्यादा हो, तो उसमें आपको अच्छा रिजल्ट जो है देखने को मिलेगा। अगली बारी आती है मेथी की। तो आप इस मेथी को भी अपने किचन में से जो मेथी दाना होता है उसको अगर आप स्प्रिंकल कर दें, आप क्या करिए कि एक दिन सुबह रात के टाइम में इसको जो मेथी दाना है उसको पानी में भिगो के रख दीजिए और सुबह आप अगले दिन नेक्स्ट डे उस मेथी को जो पानी में डली हुई है, पानी के साथ ही आप स्प्रिंकल कर दीजिए पॉट के ऊपर, तो कुछ दिन बाद आपको वहाँ से प्लांट जो है ग्रो होते हुए नज़र आएँगे। तो आप इसको भी अगर फैलाव वाले पॉट में लगाएँगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगली बारी आती है सलाद में यूज़ करने वाली खीरे की। इस खीरे को भी आप आसानी से लगा सकते हैं। बारह इंची के ऊपर का पॉट ले सकते हैं, अगर नहीं है तो बारह इंची का कम से कम हो। और इसको लगाने के लिए आपको, अब ये बेल वाली सब्ज़ी हैं, इनके बारे के अंदर मैं आपको बता दूँ कि ये तब अच्छा रिजल्ट देती हैं जब इनके लिए आप कोई मचान टाइप सा बना दें।
यानी कि ऊपर की तरफ कोई जाली टाइप सी ऐसी हो जिसमें से ये लटकती हों, जैसे कि ये लटक रही हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। जितना आपका फ्रूट ये खीरा लटकेगा उतना ही ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट देगा। जैसे तोरी लटक जाती है, घिया लटक जाती है, करेला लटक जाता है, बेल वाली सब्जियों में उस जितनी भी बेल वाली सब्जियां हैं अगर उनके ऊपर कोई जाल होगा, उसके ऊपर ये आपने फैलाई रखी होंगी, बेल चढ़ा रखी होगी, तो आपको ये अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपने ये ज़मीन पर ही छोड़ रखी है छत के ऊपर तो आपको इतना अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो इसीलिए एक ऊपर मचान टाइप से आप बना देंगे तो ज़्यादा बेटर है। अगली बारी आती है ककड़ी की। ककड़ी को भी आप इस मौसम में आसानी से लगा सकते हैं और ये भी बारह इंची के पॉट में आसानी से लग जाती है। तो इसका भी मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अगर इसको भी पौध वगैरह कहीं से ले आएँ तो ज़्यादा बढ़िया है। और अगली बारी आती है हमारी यहाँ पर पेठे की, और सॉरी तरबूज की। तरबूज को भी आप आसानी से बारह इंची के पॉट में ग्रो कर सकते हैं, मगर इनके लिए मैंने आपको बताया ही है कि बेल वाली के लिए मचान आप ज़रूर बनाएं। तो तरबूज के लिए भी आपको बारह इंची का पॉट चाहिए कम से कम, और एक पॉट में एक ही आप जो है बेल लगाएं, ये भी इस बात का भी ध्यान रखें। अगली बारी आती है करेले की। करेले को भी आप इस मौसम में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसको ग्रो करने के लिए भी आप घर पे ही एक करेला ले आएँ, उसी करेले को पके हुए बीज, कई बार क्या होता है करेले में से निकल जाते हैं, पका हुआ करेला होता है जिसके बीज काफ़ी हार्ड होते हैं, उसको आप दो दिन छाया में सुखाएँ, उसके बाद उसको ग्रो कीजिए तो आपको वहाँ से प्लांट मिल जाएंगे। और उनको आप एक एक प्लांट को एक एक पॉट में लगाएं और इसी प्रकार से किसी ब्रांच के साथ आप उसको मचान के ऊपर चढ़ा दीजिए, तो इससे भी आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा और करेला भी आपको काफ़ी बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा अगर आप गोबर खाद का यूज़ करते हैं तो। अगली बारी आती है हमारी कद्दू की, जिसको हम सीताफल भी कहते हैं। इसको भी आप आसानी से नौ इंची से बारह इंची के सॉरी बारह इंची के पॉट में आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अगर मैं आपको यहाँ एक बात बार बार कह रहा हूँ, अगर आपके पास बारह इंची का पॉट नहीं है तो आप दस किलो की आटे की थैली जो होती है प्लास्टिक की मोटे वाली, उसे यूज़ में ले लीजिए। वैसे भी आपके वो बिल्कुल बेकार चली जाती है, अगर आप उसको यूज़ में लेंगे, आपने करना क्या है कि उन थैलियों को उल्टा कर लीजिए, अंदर की तरफ से वो वाइट होती हैं, और अगर आपने पाँच सात दस थैलियाँ ऐसी रखी हुई हैं तो लाइन के अंदर, तो वो देखने में भी अच्छी लगती हैं, और जो उनका प्रिंटेड हिस्सा है वो अंदर की तरफ चला जाता है और अंदर की तरफ मिट्टी आ जाती है, तो वो देखने में और नहीं लगती, वो ग्रो बैग का ही अच्छे से काम करती हैं। तो आप उनको यूज़ में ले लीजिए, ठीक है ना। क्योंकि ये हमारी जितनी भी सब्जियां हैं आखिरी इनका लास्ट पीरियड जो होता है वो चार महीने के अंदर अंदर ये अपना फ्रूट दे देती हैं। ग्रो होने से लेकर चार महीने के अंदर फ्रूटिंग तक का टाइम इनका ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए वो ग्रो बैग जो आपका पॉलीथीन है वो चार महीने ईज़िली चल जाता है। ठीक है ना? इस बात का भी आप ध्यान रखें। अब बात करते हैं हम फलियों की। फलियों को भी आप आसानी से बारह इंची के पॉट में ग्रो कर सकते हैं और इसके लिए भी आपको बेल वाला जो मैंने बताया है, सेम प्रोसेस वही रहेगा। अगली सब्ज़ी आती है हमारी घिया की। घिया को भी आप गमले में ग्रो कर सकते हैं। इसका भी प्रोसेस वही है जैसा कि करेला, तोरी, खीरे का है। ठीक है ना? उसके बाद बारी करते हैं हम मूली की। मूली को आप जो है बारह इंची के पॉट में ज़्यादा ग्रो करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये लंबाई में नीचे की तरफ़ जानी होती है तो इसको जगह भी चाहिए ग्रो करने के लिए। और मिनिमम आप इसके अंदर पाँच प्लांट एक पॉट में लगाएँ तो वो ज़्यादा सफिशिएंट है। इनके अंदर जो गैपिंग है आपको वो है तीन से चार इंच के बीच में रखनी है। ये आप समझ कर तब लगाएँ इनको, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखें कि तीन से चार इंच की गैपिंग इनके बीच में होनी ज़रूरी है। अगली बारी आती है हमारी प्याज की, ऑनियन। ऑनियन को आप पहले सीडलिंग के द्वारा ग्रो कर लीजिए। उसके बाद आपने जो प्लांट हैं इनके, वह भी आपने तीन तीन चार चार इंच की दूरी पर ही इनको लगाना है, क्योंकि ये नीचे से गोल होगा, बड़ा होगा। बड़ा होने से अगर इनके पास स्पेस नहीं होगा तो यह फिर अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो इनको भी आपको तीन से चार इंच का मिनिमम गैप इनके बीच में रखना होगा। और आप ये भी पाँच से छः जो हैं ऑनियन एक नौ इंची के पॉट से लेके बारह इंची के पॉट में इजीली ग्रो कर सकते हैं। अगली बारी आती है हमारी हरी मिर्च की। हरी मिर्च को भी आप घर पे ही सीडलिंग के द्वारा ग्रो कर सकते हैं। जो भी आप मिर्च इस्तेमाल कर रहे हैं उसी को आप दो दिन छाया में सुखा लीजिए सीड्स को। उनके सीड्स को अगर आप स्प्रिंकल कर देंगे तो उनका भी आपको जो प्लांट्स हैं देखने को मिल जाएँगे। और आप ज़्यादा से ज़्यादा नौ इंची से बारह इंची का पॉट इस, इसमें इस्तेमाल करें और एक पॉट में दो से ज़्यादा प्लांट बिल्कुल भी ना लगाएं। अगली बारी आती है हमारी जिमीकंद की। जिमीकंद को भी आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं, मगर इसके लिए आपको जो है इसकी एक गांठ जो है जो होती है वह आपको नर्सरी से ही लानी पड़ेगी। इसको भी आप बारह इंची के पॉट में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो ये भी इजीली ग्रो हो जाता है, तो आप इसको भी ग्रो कर सकते हैं।
अब बात करते हैं हम फ्रूट्स के अंदर। फ्रूट्स में आप स्ट्रॉबेरी का जो प्लांट है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती हैं और इनकी सबसे बड़ी बात यह है कि ये जगह भी ज़्यादा नहीं घेरती। आप इनको नौ इंची के पोट में भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। आपको करना कुछ भी नहीं है कि एक बार आप मार्केट से परचेज़ कर लाएँ और आप ये जो देख रहे हैं इसके ऊपर, ये छिलका, इसी के सीड, ये सीड ही होते हैं। आप इनका छिलका उतार उतार कर मिट्टी में डाल दीजिए और कुछ टाइम बाद आपको उसके अंदर से जो है प्लांट्स बाहर आते हुए नज़र आएँगे। आप उन प्लांटों को एक एक दो दो प्लांट आप नौ इंची के पॉट में लगा दीजिए तो इसका भी आपको देखने में अच्छा रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि ये फुलावट इनकी ज़्यादा नहीं होती है तो ये देखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। तो आप इसको भी ज़रूर लगाएँ, क्योंकि ये घर में लग जाने वाली सबसे बेहतरीन और सबसे कम जगह में लगने वाला फ्रूट है। इसको आप ज़रूर लगाएँ। और ये अगर आप बाई चांस नहीं भी खाते हैं तो भी ये जो है लाल रंग इनका देखने में बहुत बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। यकीन मानिए आपके गार्डन में चार चाँद लग जाएँगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपकी समझ में आ गया होगा कि हम जो है अपने Terrace गार्डन को सुंदर बना सकते हैं और साथ ही साथ हम उसके अंदर जो ऑर्गेनिक सब्जियाँ हैं अपने घर पे ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको ये मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वह भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल सिंपल वे में बताता हूँ कि गार्डनिंग आप कैसे कर सकते हैं। आप ये बेकार के जितने भी प्रोडक्ट मार्केट में बिक रहे हैं उन सबको छोड़ दीजिए, अवॉइड कर दीजिए, क्योंकि बाहर बिल्कुल कचरा मिलता है, आपको नहीं मालूम कि क्या चीज़ आप खा रहे हैं। तो इससे बढ़िया यही है कि अगर आपके पास छोटी सी स्पेस है, छत है, नहीं है तो कोई बात नहीं, बालकनी तो होगी, बालकनी के अंदर भी आप इसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आप अपने घर में लगाकर अपने घर को भी सुंदर कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने घर पे ही ऑर्गेनिक चीज़ें अपने अगर आप अपने हाथों द्वारा लगाया हुआ खाएंगे तो आप उसका स्वाद देखेंगे बिल्कुल ही डिफरेंट आपको मिलने वाला है और साथ ही साथ आपको बहुत ही ज़्यादा आनंद महसूस होगा। तो इसी के साथ मेरे मुझे इजाज़त दीजिए, मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार कीजिए। तब तक के लिए बाय दोस्तों, thank you for watching my video.